Good morning everyone. This is our last part of second chapter, The Magical Book. और जैसा कि आप लोगों ने पिछले पार्ट में देखा कि हरीश की English टीचर उसे समझाती है कि हरीश को अपने किताबों का अच्छे से ख्याल रखना चाहिए, उसे फाड़ना नहीं चाहिए। तो अब हम लोग नेक्स्ट आगे हम लोग पढ़ेंगे। Harish thought for a few moments. Harish ने उन सब मिसेज जया की कही गई बातों को थोड़ी देर सोचा। His mother, father and grandparents were always angry with him for this single bad habits of his. Harish के माता पिता, उसके दादा दादी सब उसकी बस इस एक गलत आदत के कारण उससे गुस्सा रहते थे। He said crying. Harish ने रोते हुए कहा, Ma'am please give me one last chance. Ma'am मुझे एक आखिरी मौका दीजिए। I promise, मैं वादा करता हूँ, I will be careful with my books. मैं अपनी किताबों का अच्छे से ख्याल रखूँगा। Mrs Jaya said, Mrs Jaya ने कहा, Go home and check your book shelf. घर जाओ और अपने बुक सेल्फ को चेक करो। I am sure, मुझे यकीन है, your notebook would have come back there, कि तुम्हारा नोटबुक वापस आ गया होगा। Take today's test in your rough notebook, और आज का टेस्ट तुम अपने रफ नोटबुक में लिख सकते हो। रिमेंबर, याद रखो, don't ever tear pages from your books or keep them dirty. याद रखो कि कभी भी तुम अपने किताब के पन्नों को नहीं फाड़ोगे और उन्हें गंदा नहीं करोगे। Harish had learned his lessons, और हरीश को भी अपना सबक मिल गया था। Harish was surprised when he reached home. Harish बहुत आश्चर्यचकित हुआ जब वह अपने घर पहुंचता है। The English notebook was right there on the shelf. उसका English notebook अपने सेल्फ में ही था। How did he miss it in the morning? आखिर उसने सुबह उस किताब को वहाँ क्यों नहीं देखा? Had Mrs Jaya's dream come true? और वो सोचता है कि क्या सच में मिसेज जया का सपना सच हो गया था। तो हरीश ने इस पूरी घटना से ये सीख लिया कि उसे अपनी किताब का कितने अच्छे से ख्याल रखना चाहिए। और मुझे उम्मीद है कि आप सब भी इस कहानी से ये ज़रूर सीख गए होंगे कि हमें अपनी किताबों का ख्याल रखना चाहिए, उसे साफ़ सुथरा रखना चाहिए। और मैं ये उम्मीद करूँगा कि आप सब भी इस अपनी किताबों को उतना ही नया रखोगे जितना कि वो किताब अब है। Thank you.